गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स ओनाइल क्लासीज में आप सभी का स्वागत हैं जैसे कि हमने पहले टोपिक किया था प्रोफिट एंड लोज का आज नाए टोपिक स्टार्ट कर रहे हैं सिंप्लिफेशन सरली करन आओ इसको सीखते हैं सिंप्लिफेशन जो हमारा टोपिक है वो हमारा आल क्लासीज में हमेशा काम आता रहता है तो इसके अंदर जो हम फार्मूला अप्लाई करेंगे बोड मास बी ओ डी एम ए एस सिंप्लिफेशन के लिए हम यह फार्मूला अप्लाई करने जा रहे हैं बी ओ डी एम ए एस बोड मास बी मिन्स ब्रेकेट्स ओमिन ओ टी से डी जिए एम से मुल्टिपलिकेशन एस से एडीशन एस से सब्ट्रेक्ट ब्रेकेट्स ब्रेकेट्स हमारी की फोर टाइप के होती है चार तरह की होती है फुरस्ट बार केट्स ईसके बाद जो अती है हमारी सेकंड ब्रेकेट्स इसके बाद है है उसके बाद कि थार्ट पे है कुर्ली ब्रेकेट यानि रिंस इसको उसके बाद है हमारी स्केर ड्रेकेट चे जिए पूर करकार के हमारे सामने आती है उसके बाद वह ओफ होता क्या है ऊरिक इसको हिंदी में बोलते हैं हम का के की जिसका अर्थ हमारे कुष्च्ञों के अंदर multiply करना होता है आपको बताय जाएगा इसके बारे में भी उसके बाद है division division का जो हमारा sign रहेगा वो इस परकार से रहेगा उसके बाद multiply आप सब जानते भी होंगे यह multiply का sign है उसके बाद add add का हमारा यह sign होता है s स सब्ट्रेक्ट सब्ट्रेक्ट का हमारा यह sign होता है यह बहुती आसान है simple है बस हमें याद रखना है कि यह solution किस परकार से हमने question होगे करने है और किस परकार से यह जो formula apply करना हूँ कैसे करना है तो students हम एक दो question करके देखते हैं इसको मैं raise कर देता हूँ question है जैसे हमारा 14-8 divided by 4 plus 5 multiply by 3 तो देखे स्ट्वेंट्स बहुत ही आसान question होते है बिल्कुल ध्यान से समझना है देखे हमारे जो question के अंदर है हमने sign check करने है कि कौन कौन से आया हमारे पास minus है divide है plus है और multiply है ने तो हमारे पास भी से brackets है नहीं हमारे पास question में off आया है इसका जो rule होता है सबसे पहले bracket solve करनी होती है नमबर एक पे दूसरे नमबर पे off solve करना होता है थर्ड नमबर पे divide solve करना होता है division बोलते सको हम फिर multiply solve करना हो फौर्थ नमबर पे उसके बाद add solve करना है फिप्त नमबर पे और उसके बाद subtract को solve करना 6th number पे बहुत ही आसान है students बस थोड़ा सा ध्यान रखना है करते हुए तो देखे students हमारे पास brackets इस question में नहीं है तो next step जो हमारा है off का है off check करते है question के अंदर यदि आया है तो solve करेंगे यदि नहीं आया है तो next step रखते हैं हम third है divide divide देखो students इन दो नमबरों के बीच में divide है तो पहले हम इसको solve करेंगे step by step करते चलेंगे इसको हम तो 14 minus इन दो नमबरों के बीच में divide है तो 8 divided by 4 तो 4 तूजा 8 इन दोनों का solution निकल के आया हमारे पास 2 आया है उसके बाद जो back side में plus 5 multiply by 3 हमारे पास divide 6 हो चुका है उसके बाद नेक्स्ट है next देखते है हमारे पास step 4 multiply multiply देखना students किन नमबरों के बीच में है हमारा इन दो नमबरों के बीच में multiply का sign है तो उसका next step जो है ये करेंगे हम इसका solution करेंगे बाक्की जो चीजें है बाकी जो numbers है बाकी जो sign है वो same as it is रहेंगे तो continue वे में 14 minus divide पलस 5 तरीज़ा 15 students हमारा third step भी clear हो चुका है next step देखते हैं multiply के बाद हमारा क्या आता है add तो अब हम add के step को करेंगे add हमने check करना है किन नमबरों के बीच में है लेकिन यहाँ पर students बहुत ज्यादा mistake होती हमारी वो ध्यान में रखनी है क्या रखनी है कि देखना हम इन दो नमबरों के बीच में add कर देते हैं जो कि गलत है यह गलत है ध्यान रखना है हमने इन दो नमबरों के बीच में add का sign तो देख लिया है लेकिन इसके साथ ही हमारा यह चलेगा कि यह तो minus का 2 है और यह हमारे पास plus का 15 है तो याद रखना यह हमने check करना है यहाँ पर आकार कि कौन सा minus का number है कौन सा plus का number है यदि हम इन दोनों को plus करने चलेंगे तो यहाँ पर हम mistake करेंगे पलस करना बड़े ध्यान से ही करना है तो देखना students हमारे जो ना इसको करने की दो या तीन ट्रीक अत्ती हमारे सामने एक तो ट्रीक यह है कि इन दो नमरों का plus करके चलेंगे लेकिन कैसे करेंगे वो ध्यान रखें यह minus का है यह plus का है क्योंकि यह साइन अलग है यह minus के 2 number है और यह हमारे पास plus के 15 number है तो हमारा अंसर जो रहेगा जिसके नमर ज्यादा रहेंगे वो हमारे पास अंसर में सामने आएगा इन में से अंतर निकल के हमारे सामने आएगा यह plus कभी नहीं हो सकते पलस किस कंडिशन में होंगे पलस होंगे जब दुन्नों numbers के सामने same sign हो जैसे plus 2 हो और plus 15 हो तो ही हमारा अंसर plus के 17 रहेगा यदि दुन्नों sign equal होंगे तो ही हमारे number add होके next step हमारे सामने आएगा यह याद रखना हमने गलती नहीं करनी है ठीक है तो हमारे पास जैसे ही है अलग-अलग sign हमारे सामने निकल के आते हैं तो हमारा वहाँ पर अंतर निकल जाता है difference निकल के हमारे सामने आता है और answer के अंदर जो number बड़ा है उसी का sign उस number के सामने आएगा जो की answer आता है हमारा तो students इसको step को करते हैं यह होगा 14 यहाँ पर मैंने आपको बताया अभी दोनों का यदि हम solution करते हैं तो यहाँ पर plus के 13 हमारे सामने आएंगे students ध्यान रखना गलती नहीं करनी मैंने अभी आपको समझाया था यदि दूनों का solution करेंगे तो हमारे पास plus के 13 सामने निकल के आएंगे और यह हो जाएगा हमारा 14 पलस में 13 27 लेकिन इससे आसान जो ट्रिक है जो solution है वो दूसरा भी है वो यह है कि देखना जिस नंबर के सामने कोई sign नहीं होता है उसके सामने हमेशा पलस होता है यानि कि वो पलस का नंबर count होता है तो हमने पलस करना है तो पलस के 14 और पलस के 15 इन दो नंबरों को हम add कर करके चलेंगे यहाँ पर 14 पलस में 15 यह हमारे हो जाएंगे 29 पलस के 29 माइनस 2 याद रहाना students यह गलती नहीं करनी हमने जिसक नंबर के सामने कोई भी sign नहीं होता हो हमेशा add में count होता है पलस में count होता है पलस के 14 यहाँ पर पलस के 15 थे तो यह दो नंबर हमारे add होएंगे इन दो को add गर के चलेंगे पलस के 29 माइनस में 2 तो जब at last हमारा जो step मिलता है वो हमारा subtract तो इसका solution जो करेंगे तो यह हमारे पास last step ही बसता है तो 27 पलस का answer यह हमारे सामने निकल कर आएगा students ध्यान रखना गलती नहीं करनी है एक question और करके देखते हम इसी परकार से कोई next question लेते है students हम 128 divided by 8 into में 5 minus 7 पलस 4 उसके बाद off लेके चलते हैं इस question में हम 12 बहुत ही आसान question है हमने इसके इनदर एक step और बढ़ाया है तो जब इसका solution करेंगे तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि बड़ी इसी ध्यान से करना है बड़ी ध्यान से करना है तो step by step चलेंगे आपको starting हमने यह चेक कि हमारे पास sign कौन कौन से निकल के आए है divide है multiply है minus b है plus b है off भी है तो सबसे पहले brackets हमारे पास question में नहीं है तो next step हम चेक करते हैं off off का जो step है इस question में चेक करेंगे तो हमारा इन दो नंबरों के बीच में मैंने आपको off का meaning बता था कि multiply करना होता है लेकिन हम multiply का sign apply नहीं कर सकते यहां पर students गलती नहीं करनी हमने multiply का sign नहीं लगाना है आपर ध्यान रखना सिरफ simplification यानि कि इसका solution करके दिखाएंगे हम यहां पर बाकी same question ऐसा ही लिख देंगे 128 divided by 8 into 5 minus 7 plus हमारे पास इन दो नंबरों के बीच में off है तो 12 forza 48 12 forza 48 इन दोनों का solution जो हमारे सामिल निकल किया है मैंने आपको बता था off का meaning जो होता है वो multiply करना होता है लेकिन multiply का sign apply नहीं करना है okay students तो हमारा off का solution हो चुका है next step हम check करेंगे हमारा divide का step है divide का step देखते हैं किन दो नंबरों के बीच में हैं यह हमारे पास यह दो नंबर ऐसे हैं जिनके अंदर divide का sign आया हुआ है तो we solid इसको divide करेंगे हाँ यहां पर गलती करते हैं बहुत सारे students इसको मतले divide ठीक ढंग से नहीं कर पाते हैं तो एक simple से यह लेके चलते हैं इसको 8 से यहां पर divide अलग से करके देखो इसको check करो 8 बंजा 8 इसको माइनस किया तो 4 8 नोट डाउन 8 6 आ 48 हमारे पास जो निकल के सामने आया 16 इन दो लोगा जो solution है वो हमरे पास 16 निकल के सामने आया multiply by 5 माइनस 7 प्लस के 48 हमारा divide भी सोल उचको स्ट्वेंट्स next step हमारे पास आते है multiply तो multiply हमने चेक करना है किन दो नंबर के बीच में हो 16 multiply by 5 इसका solution हम करेंगे 16 5 जा 80 माइनस 7 प्लस 48 next step मैंने आपको समझा था बता भी आप पहले question हम भी बिल्कुल same condition हमारे सामने निकल गया आई थी तो यही condition हम फिर से सोल करेंगे students add की condition है ये add हमारा ये दो नंबर जो है ये दो नंबर हमारे add के हैं तो इन दो नंबरों का हम add करेंगे 8, 8, 4, 12 students गलती नहीं करने है ध्यान रखना ये पलस का 80 और पलस का 48 ये दो नंबर हमने add करने है उसके बाद इनका solution या लिक no down minus 7, 121 answer ध्यान रखना students गलती नहीं करने हमने step by step question के अंदर चलना है कोई भी mistake ना हो हमसे thank you झाल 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 सबस्द़क कर सकते दाने थाफना झाल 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 इनका हमने ध्यान प्रशस बाचल साथरे लड़का ये लिएक वग़ का फ्या वे रवाद